प्रदसन देखने को मिल रहा है लेकिन उनका संगर्ष अभी खत्म नहीं हुआ है अभी आगे उनके रास्ते में T20 शिरीज आने वाली है T20 वर्लकप आने वाला है लेकिन उससे पहले एक बहुत बड़ा तड़का लगेगा एशिया कप को लेकर एशिया कप को लेकर टीम इंडिया की चुनोती खड़ी है और लोगों को उमीद है कि इस टूनामेंट में भारतिय टीम को ज़रूर जीत हासिल होंगी लेकिन इसके पीछे ये तीन बड़ी वज आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं तो यहां से वीडियो को ध्यान से और पूरा ज़रूर देखेगा वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे सब कुस्त लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी हैं टीम इंडिया के बहुत ही बड़े फैन तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाएं ताकि क्रिकेट जगत की तमाम बड़ी अपटीट आप तक पहुंसती रहें जैसा कि आप जानते हैं कि टीम इंडिया को टीट्वेंडी वर्ल एक बार फिर महा मुकाबला देखने को मिलेगा लेकिन उसे पहले एशिया कप में तड़का है और एशिया कप में सबसे बड़ी प्रबल दावेदार टीम इंडिया मानी जा रही है लेकिन इसके पीछे ये तीन बड़ी वज़वी काम कर रही है ये देखने के बाद आप ख के साथ टीम इंडिया में है युवाओं का मिशरण आपकी जानकारी के लिए बता दे कि भारती टीम का नाम अब मजबूर टीमों की गिंती में आने लगा है वो भी इंटरनेशनल क्रिकेट की तीनों फार्मेट में वही टीम में एक और कप्तान रोहिस जर्मा विराट कोली और केल राहूल जैसे धुरंदर वले बाज है जो दूसरी और युवा खेलाडी जैसे रिशाप पंद, इसान किशन, देउदत पडिकल, रुदुराज गायकवर समेथ कहीं अच्छे खेलाडी है सबके अलावें टीम के कोच और कोई नहीं बलकि भारती टीम की पूरो कप्तान राहूल द्रविड है जो इस टीम के इश्या कप में फाइदे मन साबित होने वाली है टीम इंडिया के पास जो अनुभव के साथ साथ यूआओं का मिश्रण है और जो कोचिंग की जो बहुत बड़ी बात रहने वाली हैं सबको देखकर यही लगता है कि टीम इंडिया इस बार इश्या कप की बाजी मार सकता है इसमें दूसरा बड़ा कारण आता है आंकडे भी दे रहे हैं कप्तान रोहित सर्मा का साथ जैसा कि आप जानते हैं कि भारती टीम मौजुदा समय में विश्व की टॉप टीमों में से एक है जो गेलने वाली साथ टीमों में काफी अच्छी है मैं कबर के अनुसरा भारती टीम ने 2018 में पाकिस्तान को अराकर एश्या कप को जीता था यही नहीं हाली में भारती टीम ने सिरलंका को भी हराया था ऐसे में यह सब यही इशारा करती है कि भारती टीम इस बार की जीत लगबग सुनिस्टित है बांगलादेश को भी हराया था और रोई सर्मा की कप्तान के लग के तोर पर भी एश्या कप की इस बार प्रवल दावेदार भारत माने जा रही लेकिन इस लिस्ट में पहले पायदान पर बड़ा कारण चीम इंडिया को परिस्तितियों की अच्छी जानकारी बताई जा रही भारतियों टीम के लिए बड़ा कारणिया है कि उन्हें पिस्ट लेकर मौसम तक का अनुबव है खबर के अनुसार इस एश्या कप का आयोजन स्रिलंका क्रिकेट बोर्ट कर रही है इसके मताबित यह नुमान लगा जा रहा है कि यह मैच उनके देश में ही होंगे या UAE में होंगी और पिछला दो IPL भारत ने UAE में खेलने का कारण उनके खिलाडियों को अनुबव और काफी उप्योगी शाबित होगा वहीं श्रलंका में भारतियों टीम का जीत का रिकॉर्ड भी काफी अचाए श्रलंका से कोई टक्कर नहीं बांगलादेश से कोई टक्कर नहीं इस हिसाब से टीम इंडिया का फाइनल में एक ही अगर कोई टीम है वो टक्कर देगी तो पाकिस्तान अगर उनसे जीत गए तो भारत ये फाइनल जीत जाएगा इश्यकप जीत जाएगा इश्यकप की ज़्यादा बार ट्रॉफी जीतने वाली भारत ये टीम ही रही है इस क्या सुचते के असबार भारत इश्यकप जीत पाएगा नहीं कमेंट चेक्शन में अपनी राय बताए और भारत को किस कमी पर काम करना चाहिए ये भी आप अपनी राय में जरूर बताए बागी फिलाल इस वीडियो में इतना ही